Hello everyone, welcome to the channel Ravi Aditi classes. और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी Weekly Current Affairs, यानी कि 1 से लेकर 7 जनवरी 2024 के बीच का आपका जितना भी इंपॉर्टेंट अपडेट है उसको मैं कवर करने वाली हूँ। ये पूरी वीडियो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो उसको लास्ट तक ज़रूर देखेगा। और at the end of the video मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगी जिसके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो देखिए, आज के दिन ये वीडियो आती है जिसमें पूरे लास्ट एक वीक का आपका रिवीजन यहाँ पर हो जाता है, तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये वीडियो आपके लिए लेके आए हैं और पूरी वीडियो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो शुरू कर लेते हैं वीडियो। और पहला प्रश्न है हमारा, India's first X-ray polarimeter satellite launched by whom on January first 2024। तो आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि 1 जनवरी 2024 को भारत का पहला एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह ये किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो ये लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, अगर हम बात करें इसरो की तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म आप जानिए। इसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये भारत की एक स्पेस एजेंसी है और ये जो मिशन था ये 1 जनवरी 2024 के लिए शेड्यूल किया गया था और ये भारत का पहला एक्सरे पोलरीमेट्री एक आप कह सकते हैं मिशन है। It's an important for study of black holes and other astronomical sources which is emitting X-rays. यानी कि बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि ये जो मिशन है ये उन सभी चीज़ों के लिए है जो कि एक्सरे को, अ, एमिट करते हैं और साथ ही में ब्लैक होल की स्टडी के लिए इस मिशन को लॉन्च किया गया है। शॉर्ट में भी इसका नाम आ सकता है। शॉर्ट में इसको हम कहते हैं एक्सपोसेट के नाम से, जिसकी फुल फॉर्म होती है एक्सरे पोलरीमेट्री सैटेलाइट। नासा ने इससे पहले एक और अपना जो है पल-, अ, अ, मिशन लॉन्च किया था जिसका नाम है I X P E. Full form है इसकी imaging X-ray polarimetry explorer is the first satellite which is dedicated to measuring the polarisation of the X-rays. तो देखिए, नासा ने पहले ही इसको लॉन्च कर दिया है आई एक्स पी ई के नाम से और ये अब भारत ने अपना पहला लॉन्च किया है एक्सपोसेट के नाम से। तो ध्यान रहेगा 1 जनवरी को ये लॉन्च हुआ है और जिसका नाम है एक्सपोसेट, किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। Next question is who has been appointed as the chairman of the sixteenth finance commission by central government. केंद्र सरकार ने 16वें वित्त आयोग का चेयरमैन ये किसे नियुक्त किया है? तो देखिए, अगर हम बात करें, अ, फाइनेंस कमीशन की तो सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के जो अभी चेयरमैन बने हैं इनका नाम है doctor Arvind Panagariya. Option number B ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, doctor Arvind Panagariya is the former vice chairman of NITI Aayog and professor at Columbia University. और इससे पहले अगर हम बात करें एन के सिंह, वो चेयरमैन थे फिफ्टींथ कमीशन के, यानी जो अभी फिफ्टींथ कमीशन था उसके चेयरमैन थे एन के सिंह और अभी जो सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन बनेगा उसके चेयरमैन बने हैं डॉक्टर अरविंद पनगड़िया, जो कि फॉर्मर वाइस चेयरमैन रह चुके हैं किसके? नीति आयोग के। नीति आयोग वही जो प्लानिंग कमीशन की जगह पर लाया गया है। अब देखिए, अगर हम बात करें फाइनेंस कमीशन की तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का मतलब ये है कि हमारे जो देश का संविधान है, हमारे देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें लिखा हुआ है किसके बारे में? फाइनेंस कमीशन के बारे में। Under which article? Under 280 article. और आपको ध्यान रखना है कि इसका पर्पस क्या होता है, जो ये आपकी फाइनेंस कमीशन है, it's oversees how much money will be distributed between the centre and the states. Next question is military exercise जिसका नाम है desert cyclone 2024 has been conducted between India and which country? कि जो सैन्य अभ्यास है डेजर्ट साइक्लोन ये 2024 भारत और किस देश के बीच में हुआ है? तो ध्यान रहेगा ये हुआ है भारत और यूएई के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। The joint military exercise desert cyclone 2024 between two armies of India and UAE will be conducted in the Thar desert of Rajasthan from Jan 2 to January 15, 2024. इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो objective to learn and share best practices in urban operation. ठीक है, यानी कि बेसिकली इसका पर्पज़ है शहरी परिचालन में सर्वोत्तम प्रथाओं को सीखना और उनको साझा करना। Next is which country has become the second largest steel producing country in the world? यानी कि विश्व में दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश ये कौन सा बना है? तो ये बना है इंडिया, ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए ये तो बना है second largest steel producing country. वहीं अगर हम बात करें first largest steel producing country, तो ये आप मुझे बताओगे कमेंट में कि पहला जो सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है ये कौन सा है, क्योंकि दूसरे नंबर पर तो है भारत, तो आपको पहले नंबर पर कौन सी कंट्री है इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। तो देखिए India has become the second largest steel producing country in the world and India is expected to produce 435 metric ton by 2050। यानी कि भारत का ये मानना है कि वो साल 2050 तक 435 मैट्रिक टन जो स्टील है उसका ये उत्पादन करने की संभावना रखता है। इसके अलावा आप ये भी फैक्ट ध्यान रखोगे कि India is the world largest producer of sponge iron and the world third largest consumer of finished steel after China and USA. Next is who has won the 2023 FIDE World Rapid Chess Championship? यानी कि 2023 का जो फीडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप है ये किसने जीती है? तो ये जीती है कार्ल्स मैग, मैग्नस कार्लसन ने। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि मैग्नस कार्लसन के द्वारा जो है वो साल 2023 का फीडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप ये जीता गया है। अब देखिए nor non Norwegian chess champion है ये मैग्नस कार्लसन, इसकी कंट्री, इनका जो कंट्री है ये भी आपको ध्यान रखना है, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं और इन्होंने ही साल 2023 का जो FIDE world rapid chess championship title है वो जीता है। Magnus Carlsen win the world rapid chess crown for the record fifth time. And अगर हम बात करें इसका वेन्यू तो ये हुआ था समरकंद, जो कि आपका कहाँ पर है, उज्बेकिस्तान में है। एक करंट इवेंट आप ये भी याद रखोगे कि in August 2023 Magnus Carlsen won the FIDE World Cup title by defeating grand master Ramesh Babu Praggnanandhaa of India.
Next is where will President Draupadi Murmu participate in the Karbi Youth Festival to be held? तो आपसे पूछा गया है कि जो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है वो कहाँ पर आयोजित होने वाले कार्बी युवा महोत्सव में भाग लेंगी? तो ये जो कार्बी युवा महोत्सव है ये होने वाला है असम में, और वहीं पर पार्टिसिपेट करेंगी कौन? हमारे देश की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी। तो देखिए, President Draupadi Murmu will attend the golden jubilee celebration of Karbi Youth Festival 2024 which is to be held at Tarsanglo, Diphu in Karbi Anglong district on January 17, 2024. फिर है David Warner has announced his retirement from ODI cricket, he is belong to which country? कि जो डेविड वार्नर है उन्होंने ओडीआई से जो है, अ, ओडीआई क्रिकेट फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। ये किस देश से संबंधित है? तो इनका संबंध है ऑस्ट्रेलिया से। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर for the first time a Hindu women has filed nomination for election in Pakistan, what is her name? कि पाकिस्तान में चुनाव के लिए पहली बार हिंदू महिला ने नॉमिनेशन भरा है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम आपको ध्यान रखना है, ये है डॉक्टर सवीरा प्रकाश। ऑप्शन नंबर जो डी है ये यहाँ पर सही होगा। तो देखिए, general election are going to be held in Pakistan on February 8, 2024 to elect the member of 16th National Assembly, and for the first time a Hindu woman is going to contest the general election in Pakistan. The name of this woman is Savera Prakash, who has officially submitted her nomination papers for the general seat of PK 25 in Buner district. Next question is Vice Admiral Sanjay Jasjeet Singh has taken charge of which naval command? यानी कि वाइस एडमिरल जो है संजय जसजीत सिंह, इन्होंने किस नौ-, अ, नौसेना कमान का कार्यभार संभाला है? तो ये संभाला है वेस्टर्न नेवी यानी कि पश्चिमी नौसेना का। ऑप्शन नंबर ए ये यहाँ पर, यहाँ पर सही हो जाएगा। तो Vice Admiral Sanjay Jasjeet Singh assume the role of flag officer commanding in chief Western Naval Command. Prior to this, Sanjay, uh, Jasjeet Singh served as a deputy chief of the naval staff and has a versatile naval career spanning nearly 38 years in Navy services. Next question is, which country has participated in the world's largest radio telescope, the Square Kilometer Array Observatory SKAO SKAO project? यानी कि दुनिया की सबसे बड़ी radio telescope square kilometre array observatory परियोजना में शामिल कौन सा देश हुआ है? तो ये हुआ है इंडिया। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। That India has joined the world largest radio telescope array, which is Square Kilometer Array Observatory project to study astronomical phenomena with a budget of rupees 1250 crore, and it is an international effort, and India's participation is through the Pune-based Naval Center for Radio Astrophysics. Next is Padma Bhushan winner Professor Ved Prakash Nanda has passed away recently. In which year did Professor Ved Prakash Nanda receive Padma Bhushan?
कि पद्म भूषण विजेता प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा का अभी हाल ही में निधन हुआ है। तो ये आ, मतलब इन्हें जो पद्म भूषण है वो किस वर्ष प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था 2018 में। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए Professor Ved Prakash Nanda, a towering personality of Indian diaspora, has passed away, leaving behind a legacy of profound contribution to literature, education and international law. And अगर हम बात करें Ved Prakash Nanda is an uh, was an Indian American academic uh, and he was an expert in international law and was awarded the Padma Bhushan Award in year 2018. Next is when was World Family Day is created, यानी कि आप कह सकते हैं कि कब मनाया गया। तो देखिए वर्ल्ड फैमिली डे की अगर हम बात करें तो ये मनाया गया है first of January. Option number जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। That World Family Day is celebrated on New Year's Day which is first January and it is also called as World Peace Day. Theme आपके लिए इंपॉर्टेंट है, थीम है family togethers building resilience for a brighter future. अगर हिंदी में हम बात करें तो ये है परिवार एक साथ एक उज्जवल भविष्य के लिए लचीलापन। फिर है ITC has sign an agreement with Skymet and which company to protect tobacco farmers from climate challenges, यानी कि आईटीसी ने तंबाकू किसानों को जलवायु चुनौतियों से बचाने हेतु स्काईमेट और किस कंपनी के साथ में समझौता किया है? तो ये किया है किसके साथ में? माइक्रोसॉफ्ट के साथ में। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही होगा। तो देखिए ITC has joined hands with Microsoft and Skymet to address the growing challenges which is faced by tobacco farmers in India due to climate changes, and the goal to introduce or to, uh, under to join hand together is to empower farmers and reduce the impact of extreme weather events on tobacco cultiva- cultivation. Next is in which city of Uttar Pradesh the first Sainik School for girls was inaugurated, यानी कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया गया? तो ये उद्घाटन किया गया है कहाँ पर? वृंदावन में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही होगा कि डिफेंस मिनिस्टर है Rajnath Singh inaugurated the first full fledged Sainik School for girls which is Sanvant Gurukulam Balika Sainik School, यानी कि इसके स्कूल का नाम आपको ध्यान रखना है कि Sanvant Gurukulam Balika Sainik School which is in Vrindavan Mathura of Uttar Pradesh. फिर who has become the new president of Democratic Republic of Congo, Congo यानी कि कोंगो लोकतांत्रिक गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इनका नाम है फेलिक्स त्सिसेकेदी। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। Felix Tshisekedi, president of Democratic Republic of Congo, once again won the almost 73% of vote and become the new president of Congo. अगर हम बात करें डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो की तो इसकी कैपिटल है किंशासा। यहाँ की जो करेंसी यूज़ होती है वो है कैंगोलिस फ्रैंक।
Next is which squash player has won the Scottish Junior Open under 19 title, यानी कि Scottish junior open under 19 का खिताब ये किस स्क्वैश खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है अनाहत सिंह ने। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। That India's young squash player Anahat Singh won the women under 19 title at the 2023 Scottish Junior Open Squash in Edinburgh, which is in Swed-, uh, Scotland. And Anahat won the title by defeating Robin McAlpine, uh, in the final. And here she won the women's single title at the National Squash Championship 2023. Also, next question is Hatti community of which state has got the sh-, status of scheduled tribe, यानी कि किस राज्य के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला है? तो ये जनजाति का दर्जा मिला है हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। The Hatti community in Transkri of Sirmaur district has been granted scheduled tribe status by the government of Himachal Pradesh and the Lok Sabha passed a proposal to include the Hatti community in the scheduled tribe list in December 2022. Next is which country has assumed charge of BRICS in 2024, यानी कि किस देश ने जो है ब्रिक्स की अध्यक्षता संभाली है 2024 में? तो ये संभाली है रशिया ने। ऑप्शन नंबर बी ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए अगर हम ऑर्डर से चलें तो लास्ट टाइम ये हुआ था साउथ अफ्रीका में, तो उस बार टर्न आना था किसका? ब्राज़ील का। लेकिन ब्राज़ील इस साल जो है वो जी ट्वेंटी, जिसको हम ऑफिशियली अब कहते हैं जी ट्वेंटी वन, उसको भी होस्ट करेगा और साइमल्टेनियसली अगर ये ब्रिक्स को भी होस्ट करेगा तो ये दोनों का बर्डन एक साथ नहीं कर पा रहा था। तो इसीलिए जो है, अ, इसने जो ब्रिक्स की सदस्यता है 2024 की, ये कौन करेगा? तो ये करेगा रशिया। तो देखिए ब्रा-, Brazil has raised its hands to host the BRICS conference to be held in 2024. Brazil says that it was, it will not be able to organize both G20 and BRICS conference in same year. In such a situation, Brazil will not host BRICS in 2024. And Russia was to hot-, host BRICS in 2025, but now it will be organized the conference only in 2024. And this conference will be organized in Kazan city of Russia. ये भी आप याद रखेंगे। फिर है which country's president Javier Milei has rejected BRICS membership, यानी कि किस देश के राष्ट्रपति ने, अ, जो कि है जेवियर माइली, इन्होंने ब्रिक्स की सदस्यता को अस्वीकार कर दिया है। तो सही आंसर है अर्जेंटीना। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। That Argentina President Javier Milei has officially declined an invitation to join the BRICS, which is Brazil, Russia, India, China and South Africa, a group of major emerging economies. तो ये देखिए Argentina President Javier Milei has officially declined an invitation to join the BRICS, which is Brazil, Russia, India, China, South Africa, a group of major emerging economies. And इसमें जो न्यू मेंबर ऐड हुए हैं वो है Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arab and United Arab Emirates.
Next question is who has become the first women to get wealth of hundred billion dollar? यानी कि 100 अरब डॉलर की संपत्ति पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ये बनी है फ्रैंकोइस बेटनकोर्ट मायर्स। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए 100 अरब डॉलर की संपत्ति पाने वाली ये पहली महिला बन गई है फ्रांकोइस बेटनकोर्ट मायर्स। तो देखिए L'Oreal's hires Francoise Bettencourt Meyers amass a historical hundred billion dollar fortune, bringing her wealth to hundred point one billion dollar according to the Bloomberg index. Next question is what was the name of the former president of the United, uh, European Union Commission who passed away recently? यानी कि यूरोपीय संघ आयोग के पूर्व अध्यक्ष का नाम क्या था जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है? तो इनका नाम था जैक्स डेलॉर्स। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए former head of European Union Jacques Delors passed away at the age of 98 and he played a major role in the creation of euro currency. अगर हम बात करें यूरोपीय यूनियन की तो establishment year is 1993 and headquarter is in Belgium. President अभी वर्तमान में यानी कि प्रेसिडेंट में जो uh, इसके हेड है वो है Ursula von der Leyen and founding countries में आती है Germany, France, Italy, Netherland, Belgium और Luxembourg. Next question is in which city the twelfth Divya Kala Mela 2023 has been inaugurated? यानी कि अगर हम बात करें ट्वेल्थ दिव्य कला मेला की तो ये कहाँ पर इनाग्रेट हुआ है? तो ये हुआ है सूरत में। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए department of empowerment of person with disabilities is organising Divya Kala Mela in Surat, Gujarat and it will be held from December 29 to to January 7, 2024. Divya Kala Mela is a comprehensive platform providing an opportunity to Divya business and artisan to showcase their skill and product publicly. Next question is in which city Rajasthan first snake park will be open? कि आपसे पूछा गया है कि कहाँ किस शहर में राजस्थान का पहला स्नेक पार्क खुलेगा? तो ये आपका खुलेगा कोटा में। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि in which city Rajasthan first snake park will be open and the right answer is Kota. देखिए this snake park is being constructed in the herbal park located on Bandi Road, Kota, Rajasthan and 29 Indian and 4 American species of snakes will be kept in Kota Snake Parks. In the year new year of 2024, Kota will get the gift of state's first snake park. ये भी आप याद रखेंगे। Next question is who has inaugurated the Ayodhya's Dham Junction railway station of Uttar Pradesh? यानी कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या धाम जंक्शन रेलवे स्टेशन का उद्घाटन ये किसके द्वारा किया गया? तो ये उद्घाटन किया है हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा that Narendra Modi has inaugurated the Ayodhya Dham Junction railway station of Uttar Pradesh.
तो देखिए Prime Minister Narendra Modi inaugurated the renovated Ayodhya's railway station in Uttar Pradesh, which will be known as Ayodhya's Dham Junction. Formerly we called it as Ayodhya Junction railway station. And ये भी आपको ध्यान रखना है that changing the name of station is entirely a state subject and hence the decision to do so rest entirely with concerned state, that is the UP government, and not on the Indian Railways. यानी कि इंडियन रेलवेज़ की कोई जिम्मेदारी नहीं होती है किसी भी स्टेशन के नाम को चेंज करने में। ये सारी जो जिम्मेदारी होती है ये कौन करता है, तो ये करता है स्टेट गवर्नमेंट। जिस जिस स्टेट में किसी भी रेलवे स्टेशन का नाम चेंज होता है तो वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट ही उसका नाम चेंज करती है, ना कि भारतीय railway. Next is which, with which country has India make a payment in rupees for the purchase of crude oil for the first time? यानी कि भारत ने पहली बार कच्चा तेल खरीदने के लिए किस देश के साथ रुपए में भुगतान किया है? तो ये किया है यूएई के साथ में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए India's the first, the world third largest energy consumer has for the first time paid in rupees for crude oil purchased from the United Arab Emirates. ध्यान रखना है। And the objective is to promote local currency globally. Next question is who has been honoured with the man of the year 2023 award, यानी कि मैन ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है एल पी हेमंत के श्रीनिवासुलू को। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए newly appointed director of the Latin America and Caribbean Business Council Mister L P Hemant K Srinivasulu was honoured with the prestigious man of the year 2023 award, and the award was present, uh, present, presented by the Home Minister of India Shri Amit Shah, and this honor served a recognition of Shri Hemant outstanding contribution to trade, diplomacy and global economic relation. फिर है which organization has been declared an illegal association by the Home Ministry, यानी कि गृह मंत्रालय के द्वारा किस संगठन को अवैध संघ ये घोषित किया है? तो ये किया है मुस्लिम लीग जम्मू कश्मीर, जिसको मशरत अलाम फैक्शन के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। The Home Minister has declared Muslim League Jammu Kashmir, that is Masrat Alam faction, an unlawful association. The organization has been declared illegal for 5 years under the section 3A of the Anti-Terrorist Unlawful Activities Prevention Act of 1967. And according to the Home Ministry, this organization and its member are involved in anti-national and separatist activities in Jammu Kashmir. Next question is which country has launched drilling ship Mengxiang to probe the earth mantle, यानी कि पृथ्वी के मेंटल जो क्रस्ट मेंटल जो लेयर होती है उसकी जांच करने के लिए किस देश ने ड्रिलिंग जहाज मेंग जियांग ये लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए, developed by the China Geological Survey in collaboration with 150 research institute and companies, this ship has been named Dream in Chinese and Mengxiang goal is to penetrate the earth crust and understand the mysteries of mantle, marking humanity inaugural foray into this unknown region. Next is India's first submarine tourism facility will be launched at which place? कि भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा ये किस स्थान पर शुरू की जाएगी? तो ये की जाएगी गुजरात में। Option number B. Gujarat to unveil India's first submarine tourism in Dwarka and the objective of the project is to explore the mesmerizing marine life around Bet Dwarka, a sacred island of the coast of city of Dwarka, filled with mythological significance with Hinduism. And this submarine tourism venture promised to diversify attraction and attract a wider audience. Next question is, who has become the new defense minister of China? कि चाइना के यानी कि चीन के नए रक्षा मंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं डोंग जुन। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि डोंग जुन को अभी न्यू डिफेंस मिनिस्टर ये चुना गया है, कहाँ का? चाइना का। तो देखिए, China recently named Dong Jun as its new defence minister, marking a significant change in the country's military leadership. Dong previously served as commander of the navy since August 2021. अब देखिए, दो हमारी PDF है, इसको भी कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ, इन दोनों को आप परचेज़ कर सकते हो। एक है जनवरी से नवंबर तक का पूरा Current Affairs का अपडेट, इसको आप परचेज़ कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथ ही में पॉलिटी की भी PDF है जिसमें मोर देन 5000 क्वेश्चंस यहाँ पर इंक्लूडेड है और इसके माध्यम से आपका पूरा पॉलिटी सेक्शन यहाँ पर कवर हो जाएगा। तो इन दोनों को आप परचेज़ कर सकते हो, लिंक आपको इजीली डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दी जाएगी। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट को विजिट कीजिए जो कि है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर से आपको सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो भी PDF की आती हैं वो आसानी से मिल जाएंगी। आते हैं वापस से टॉपिक पर। तो अगला क्वेश्चन है, vice president Jagdeep Dhankhar has been appointed as the ex officio chancellor of which university? यानी कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को किस विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है पौंडुचेरी यूनिवर्सिटी के पदेन चांसलर के रूप में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। That vice president of India Jagdeep Dhankhar has been appointed as the ex officio chancellor of Pondicherry University and this appointment result from an amendment to statute 1-1 of the Pondicherry University Act of 1985.
अब जगदीप धनखड़ को यहाँ के जो है अपॉइंटमेंट किया गया तो उनकी सिग्निफिकेंस क्या है? तो जगदीप धनखड़ जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट है, hold a prominent position in the country and its participation as chancellor is expected to be bring fresh perspective and insights to the university. फिर in which state Hetai Amman festival is being organised, कि किस राज्य में हेताई अम्मन महोत्सव जो है या फिर उत्सव ये मनाया जाता है? तो ये उत्सव मनाया जाता है तमिलनाडु में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। That every year thousands of people from the Badagas community in the Nilgiri district of Tamil Nadu participate in the biggest festival which is Hetai Amman. On this occasion, they pay their respect to goddess Hetai Amma. Regarding that goddess Hetai Amman, local people believe that she prote- uh, protect and favor them every year, and it will be held on the first Monday after the full moon in Tamil month Margazhi. फिर है how many satellite will Indian Space Agency which is ISRO launch in five year to boost intelligence capability, कि भारतीय नौसेना सॉरी भारतीय स्पेस एजेंसी जो है इसरो ये खुफिया क्षमता को बढ़ावा देने के लिए पाँच सालों में कितने उपग्रह यानी कि कितने सैटेलाइट को लॉन्च करेगा? तो ये है पचास, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए ISRO will launch 50 satellite over the next five year to collect vital special intelligence and this satellite will be able to detect various activities from a range of thousands of kilometers. And these satellites will help in gathering geointelligence, and ISRO will place satellite in different orbits of the earth and it will be able to collect pictures of army activities and area of thousands of kilometers. Next is which state government has reduced the age of old age pension beneficiaries for tribal and Dalits to 50 years? And the right answer is Jharkhand. कि किस राज्य सरकार ने आदिवासियों और दलितों के लिए जो वृद्धा पेंशन लाभार्थियों हैं उनकी आयु को घटाकर 50 कर दिया है? And the right answer is Jharkhand. फिर है FEAST software has been launched by which space agency, कि किस स्पेस एजेंसी के द्वारा फीस्ट सॉफ्टवेयर ये लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा। ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ISRO has developed FEAST software, इसका यूज़ क्या है? It will be use to be finite element analysis of various type of structure including rockets, aircraft, satellite, building etcetera. ISRO की बात करें तो हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, एस्टैब्लिशमेंट ईयर इज 1969 और वर्तमान में जो उसके चेयरमैन है या हेड आप कहें तो वो है कौन? S Somanath. Next is the flagship initiative Abhay Hastam has been launched by which state government. तो देखिए अभय हस्तम की अगर हम बात करें तो ये लॉन्च किया गया है तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए The initiative reflects the government dedication towards fulfilling its promises and promoting public welfare through the Abhay Hastam program. The launch of the application is an important step toward achieving the state's goal for the benefit of station, uh, citizen of Telangana. Next question is who has been appointed as the next director uh, of Human Resources of Indian Oil? तो देखिए इंडियन ऑयल के अगले निदेशक जो कि है मानव संसाधन के पद पर वो कौन नियुक्त हुई है? तो ये हुई है रश्मि गोविल। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही होगा। तो देखिए Rashmi Govil will be new director that is human resources department of public sector I O L यानी कि I O C that is Indian Oil Corporation and Govil will replace Ranjan Kumar Mohapatra and she joined IOC in 1994 and has been with the company for almost three decades. अगर हम बात करें आईओसी की तो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और establishment year is 1959। Which space agency has launched a mission to study the God of Chaos asteroids, यानी कि गॉड ऑफ क्योस क्षुद्रग्रह को अध्ययन करने के लिए किस मिशन को शुरू किया गया है? तो ये शुरू किसने किया है बेसिकली? तो ये किया गया है नासा के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए this is an asteroid which will be pass close to the earth in the year 2029 and American space agency NASA has again started a mission to study this asteroids. Next question is which Indian actress has been appointed as the brand ambassador of Hyundai Motor India Limited? यानी कि कौन सी भारतीय अभिनेत्री को Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड की ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो ये है दीपिका पादुकोण। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है which app has been developed to share official protection documents of paramilitary forces forces. तो देखिए अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संरक्षण दस्तावेज को साझा करने के लिए किस ऐप को विकसित किया गया है? तो ये है आपका संदेश ऐप। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए कहीं पे आपको हिंदी में संदेश या सेंट्स ऐसा कुछ लिखा हुआ होगा, आपको स्पेलिंग देखनी है, ये इसकी सही स्पेलिंग है और यही आपका जो है official protection document of paramilitary forces के लिए डेवलप किया गया है। In a strategic move aimed at strengthening data security and prioritizing indigenous technology, the paramilitary force will adopt the Sandesh app for sharing all official communication and documents in a new year. Next question is which state government has approved setting up drone mission? कि किस राज्य सरकार ने ड्रोन मिशन स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो ये दी है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए Maharashtra government has approved setting up drone mission and in this mission task like security monitoring, relief and rescue operation during disasters, delivery of medicines and vaccines to remote areas, monitoring of infrastructure project and traffic management will be done. And with this mission, Maharashtra will become a major hub of drones globally.
फिर who has inaugurated Maharshi Valmiki International Airport in Ayodhya Uttar Pradesh? कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन ये किसके द्वारा किया गया? तो अगेन ये किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, option number A. Next question is which space agency has launched the mission US military spacecraft X-37B under mission USSF 52 from Falcon Heavy rocket? यानी कि किस स्पेस एजेंसी ने फाल्कन हैवी रॉकेट से मिशन USSF 52 के तहत अमेरिकी सैन्य अंतरिक्ष यान X-37B को लॉन्च किया है? तो ये किया स्पेस एक्स ने। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही होगा। The US military mysterious X-37B spacecraft was sent into space by SpaceX Falcon Heavy rocket for a research mission, and this spacecraft was launched from NASA's Kennedy Space Center, which is located in Florida. Next is when is World Braille Day celebrated? तो देखिए अगर हम बात करें विश्व ब्रेल दिवस की तो ये मना है 4 जनवरी को, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए a resolution was passed by the United Nation General Assembly on 6th of November 2018 and in which it was decided to celebrate 4th January every year as World Braille Day. That is the birthday of Louis Braille, who discovered the Braille script. And this day was celebrated for the first time on January 4, 2019. And the theme of the year 2024 is Empowerment through Inclusion and Diversity. Next question is who has been appointed India's permanent representative to the United Nation? यानी कि संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि ये किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया अरिंदम बागची को। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए Arindam Bagchi, the additional secretary in the Ministry of External Affair, has been appointed India's permanent representative to the United Nation. अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशन की तो establishment year is 1945, headquarter is in New York and the president is Antonio Guterres. Next is who has assumed the charge of deputy chief of naval staff की नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख का पदभार किसने संभाला है? तो ये संभाला है दिनेश के त्रिपाठी ने। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए vice admiral Dinesh K Tripathi took over as a vice chief of the naval staff on January 4, 2024 and earlier vice admiral Dinesh Tripathi served as the flag officer commanding in chief of the Western Naval Staff. Indian Navy की बात करें, establishment year is 1950, chief of naval staff is admiral R Hari Kumar and Navy Day is celebrated every year on fourth of December. फिर who has installed around 20,000 GPS based fog passes devices for smooth railway operation during fog condition? And the right answer is Indian Railway, option number B. तो देखिए fog pass devices is a GPS based navigation device which help the loco pilot to run the train in dense fog condition, and this initiative is an important step toward improving the reliability of train services, reducing delays and enhancing overall passenger safety.
Next question is in which city of Rajasthan the fifty eighth All India Conference of Director General and Inspector General of Police will be organised. तो इसका स-, अ, हिंदी में यहाँ पर गलत होगा, तो देखिए ध्यान रखिएगा कि किस शहर में राजस्थान की, अ, फिफ्टी एटवें नंबर का जो ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस है डीजी और आई जी पी का, तो ये कहाँ पर होगा? तो ये होगा आपका जयपुर में, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए the fifty eighth All India Annual Conference of Director General and Inspector General of Police will be held in Jaipur, Rajasthan, and in this 3-day conference to be held between January 5 to 7, and important topics like anti-terrorism activities, counter-insurgency and cyber security will be discussed. Next question is, who has been appointed as the president of Faith in Tourism Association, यानी कि जो फेथ टूरिज्म एसोसिएशन है इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया गया है किसको? इसका सही आंसर है पुनीत छतवाल, ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फेथ की अगर हम बात करें तो देखिए फुल फॉर्म है Federation of Association in Indian Tourism and Hospitality. Next question is which country's Prime Minister Peter Fiala will be the chief guest at the tenth Vibrant Gujarat Global Investors Summit, यानी कि किस देश के प्रधानमंत्री जो हैं पेट फ्रियाला ये दसवीं वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक, अ, शिखर सम्मेलन में मुख्य अतिथि होंगे। तो ये होंगे चेक रिपब्लिक के, अ, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर सॉरी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपका यहाँ पर सही होगा। तो देखिए Prime Minister of Czech Republic Petr Fiala will be the chief guest at the tenth edition of Vibrant Gujarat Global Investors Summit to be held in Gandhinagar from January 10 to 12, and the theme of this edition is Gateway to the Future. Next question is who has released the book Ram Mandir Rashtra Mandir a Common Heritage? तो ये विमोचन किया है किसने? आरिफ मोहम्मद खान ने, option number A. Next question is to whom has the book Sri Rangam the Responsive Kingdom of Rangaraja has been presented during his visit to Tiruchi? तो देखिए तिरुचि यात्रा के दौरान जो है नरेंद्र मोदी जी को पुस्तक Shri Rangam the respondent respondent kingdom of Rangaraja ये भेंट की गई है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए Prime Minister Narendra Modi during his visit to Tiruchi was made by BJP state president के coffee table book Sri Rangam the Responsive Kingdom of Rangaraja was presented by Annamalai and published by the Hindu Group. The five four five page book contains information in the rare archival photograph about the Sri Rangaswamy Temple, sorry Ranganath Swami Temple. फिर है who will inaugurated the Hindu temple in Abu Dhabi and the right answer is Narendra Modi. Option number जो सी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। The first grand Hindu temple is going to open in Abu Dhabi, the capital of UAE, and the temple will be inaugurated by Prime Minister Narendra Modi on 14th February 2024.
Next question is, in which state a fast reactor plant worth rupees 400 crore has been inaugurated by Prime Minister? And the right answer is Tamil Nadu. कि प्रधानमंत्री के द्वारा किस राज्य में 400 करोड़ रुपए के फास्ट रिएक्टर प्लांट का उद्घाटन किया गया है? And the right answer is Tamil Nadu. अब देखिए, Prime Minister Shri Narendra Modi inaugurated dedicated to the nation and laid the foundation stone of development project worth rupees twelve thousand, sorry, twenty thousand crore in Tiru Tiruchirappalli, Tamil Nadu, and development project in Tamil Nadu include sectors such as rail, road, oil and gas and shipping. फिर defence minister has signed contract worth how many rupees of, uh, crore of rupees for military equipments की रक्षा मंत्रालय ने कितने, uh, करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किया सैन्य उपकरणों के लिए? तो ये है 802 करोड़ रुपए। Option number B. The defence minister of government of India has signed a contract worth rupees 802 crore for the procurement of military equipments, and according to the defense ministry, these military equipment will be manufactured with components and subsystem procured from indigenous manufacturers. And this will promote indigenous manufacturing and help in realizing the vision of self-reliant India. फिर annual bird census has been started in Chilika lake of which state की जो चिलिका झील है इसमें अभी जो है वार्षिक पक्षी गणना ये शुरू की जा चुकी है। तो ये कहाँ पर है? तो ये है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, Chilika lake of Odisha where many migratory bird come every year is being counted annually. And ये यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि Chilika lake is the largest salt water lake in Asia, located at the mouth of Daya river on the east coast of India. फिर the government of which state has launch Gunotsav 2024 and the right answer is Assam. कि किस राज्य सरकार के द्वारा गुणोत्सव 2024 को लॉन्च किया गया है? तो सही आंसर है इसका असम। Gunotsav is a program launched by the government of Assam with the aim of involving all the primary and secondary schools in the state. Gunotsav aims to increase accountability and improve the quality of education by actively involving teachers, students, administrators and local communities. फिर which is the India's first satellite to be launched from Falcon 9 rocket and the right answer is GSAT 20. Option number जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, this will be India's first mission to be launched from SpaceX Falcon 9 rocket and ISRO's commercial arms New Space India Limited has announced that India will use SpaceX Falcon 9 rockets to launch its new generation heavy communication satellite GSAT-20 or you can say GSAT-N2. Next question is, who has become the first woman to be, uh, become the president of European Investors Bank, यानी कि यूरोपियन निवेश बैंक के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो इनका सही नाम है नादिया कैल्विनो। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की बात करें, स्टैब्लिशमेंट है 1958, ऑनर है इसकी यूए मेंबर स्टेट्स और प्रेसिडेंट तो ये है नादिया कैल्विनो। फिर in which state the Guinness World Record created for the maximum number of people doing Surya Namaskar simultaneously at 108 places. तो देखिए किस राज्य में 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों के द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है? तो ये बना है गुजरात में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए more than 4000 people created a Guinness World Record by doing Surya Namaskar simultaneously at 108 places in Gujarat, and Prime Minister Narendra Modi appreciated this and said that the state welcomed the year 2024 with a remarkable achievement. Next is which wildlife sanctuary was included in the Swadesh Darshan 2.0 scheme? कि स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभयारण्य को शामिल किया गया? And the right answer is Debrigarh Wildlife Sanctuary, option number D. Tourism Ministry has included Debrigarh Wildlife Sanctuary in Swadesh 2.0 scheme, and this scheme was started by Ministry of Tourism, Government of India in the year of 2015, which is 100% centrally funded scheme. Next is which country's Queen Margrethe II has announced to step down from her post after 52 year? कि किस देश की रानी मार्गरेट द्वितीय ने बावन वर्षों के बाद अपने पद को छोड़ने की घोषणा की है? तो ये महारानी है कहाँ की? डेनमार्क की। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही होगा। तो देखिए Queen Margrethe II of Denmark announced her abdication, abdication and who resign and queen of Denmark for fifty after 52 years and कब एब्डिकेट करेंगी? तो ये करेंगी फोर्टीन ऑफ जनवरी को। फिर which player has been selected for the Puberty Athlete of the Year Award 2023, यानी कि किस खिलाड़ी को Puberty Athlete of the Year Award 2023 के लिए चुना गया? And the right answer is Virat Kohli, option number A. फिर which countries has declared snow leopard as its national symbol? कि किस देश ने हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? And the right answer is Kyrgyzstan, option number A. तो snow leopard has now become the national symbol of the Central Asian country Kyrgyzstan, and the president directed the cabinet of Kyrgyz Republic to accept the snow leopard as a national symbol, protect its population and ecosystem, developed a logo and option for the use of symbols at various level and global snow leopards and ecosystem infra- instructed to define the conceptual content of conservation program. Which country's police has launched आवाम से आवाम की पोर्टल? तो देखिए दे, किस देश की पुलिस ने आवाम से आवाम के लिए पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये किया जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने, option number A. To listen, understand and resolve the issue of citizen and policeman, Jammu Kashmir Police started its online portal आवाम से आवाम के लिए, and this portal will ensure redressal of public complaints. फिर which countries has become the first EU country to issue digital Schengen visa? And the right answer is France, option number A.
France leads the EU by launching a fully digital Schengen visa through Olympic consultants for the 2024 Paris Olympic, and the online system operational since January 1st processed 70,000 visas. फिर who has been honored with the Kuvempu National Award 2023 and the right answer is Shirshendu Mukhopadhyay, option number A. तो देखिए, noted Bengali writer Shirshendu Mukhopadhyay received the 2023 Kuvempu National Award in honour of the late poet Kuvempu, celebrating his significant contribution to Indian languages. Next is scientist of which country have developed electronic soil for hydroponic agriculture? कि किस देश के वैज्ञानिकों ने हाइड्रोपोनिक कृषि के लिए इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी विकसित की है? तो ये की है स्वीडन ने, ऑप्शन नंबर ए। फिर which senior official has seized the post of spokesperson of the Ministry of External Affair? कि किस वरिष्ठ अधिकारी ने विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता का पद संभाला है? And the right answer is Randhir Jaiswal, option number A. फिर in which state of India Adidas will set up its first Asia GCC outside China? And the right answer is Tamil Nadu, option number A. तो देखिए, Adidas the renowned athlete footwear and apparel brand is taking a strategic step to expand its global operation by establishing its first and only global capability center GCC in Asia outside China. And the German corporation headquartered set up its global business service hub in Chennai. तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये थी आपके टॉप 70 क्वेश्चन जो कि मैंने लास्ट एक हफ्ते का आपका पूरा रिवीजन कराया। होपफुली भी आपको पसंद आया होगा। अब मैं आपसे पूछती हूँ टेस्ट के दो क्वेश्चन जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला है which squash player has won the Scottish Junior Open under 19 title? इसका आंसर आप मुझे बताओगे। And the next question is what was the name of the former president of European Union Commission who passed away recently? और इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। तो आज का इतना ही है। Thank you so much, have a good and wish you all the very best for your exams.